तो ये जो कॉन्सेप्ट था कि krishna ji का दिल आया था एक लकड़ी पे तैरता हुआ, और हर साल, हर बारह साल में मेरे ख्याल से एक बार वो, वो दूस जब भी वो नई बॉडी चेंज होती है, जब भी वो नई मूर्ति चेंज होती है, तो उसमें एक डाल डाला जाता है कुछ, वो krishna ji का दिल है, उसको कोई देख नहीं सकता, और जब वो कोई हाथ में प्रीस्ट पकड़ते हैं वो धड़कता है, तो वो क्या है?
वो क्या है ना, बारह साल नहीं, वो बात भाई भैया ये बनाया चुनाया है।
अच्छा।
हाँ, पूरा मतलब ये जो दिल है, दिल वाला बात नहीं है, वो बहुत ब्रह्म पदार्थ है जिसको हमारे रिकॉर्ड ऑफ राइट में लिखा गया है कि इट इज़ गोपनीय, इट कैंट बी डिस्कवरेबल, और कोई भी नहीं जानता। और इसको खुद ब्रह्मा भी नाप नहीं पाए थे, ब्रह्मा महादेव कोई भी नाप नहीं पाया था,
तो कुछ ऐसा तो है जो वो चेंज करते हैं, बट ये ये नहीं है कि वो उनका दिल है krishna ji का, ये नहीं है।
कोई नहीं जानता भैया, इसे कोई नहीं जानता, कोई नहीं, ब्रह्मांड में कोई भी नहीं।
भैया ये krishna ji की इतनी मान्यता है, देश विदेश में लोग इतना मानते हैं, जैसे हम लोग को भी पता है, सभी को पता है कि वो कहा जाता है कि वो दिल है। तो ये मिस इन्फॉर्मेशन इतनी फैल कैसे जाती है जो इतना प्रसिद्ध हो गया पूरे वर्ल्ड में कहा कि वो एक्चुअल का हार्ट मतलब बीट करता है, जबकि वो चीज़ फॉल्स है।
क्योंकि क्या हुआ है ना, मतलब टोटल अपोजिट साइड में अगर देखोगे तो krishna ji वहीं पे अपना देह त्याग किए थे। मेरे को एक फैक्ट एक ने सिद्ध पुरुष ने बोला था, krishna ji को मतलब जो बोल बोले ना, जलाए जब उनका हार्ट नहीं जला, वो टोटल मिथ्या है। उन्होंने बोला, एक सिद्ध पुरुष थे, उन्होंने बोला कि ये ऐसा नहीं है, इनको जलाया नहीं जा सकता था, क्योंकि अगर वो जल जाते पूरा ब्रह्मांड, बहुत कोटि ब्रह्मांड उनके ही देह में है, वो जल जाता। krishna ji, krishna ji को भाई, krishna ji अलग ही कोई थे, समझ रहे हो, इनके अवतार थे, बहुत मतलब अलग उमदा लेवल के मतलब भगवान थे। तो सोलह कल, कला उनके पास था, पूरा सब कुछ ब्रह्मांड में कुछ भी ऐसा नहीं था वो नहीं कर पाते। तो उनको भाई, भाई आप जलाओगे, अग्नि फग्नि सब कुछ फेल है उन पे, समझ रहे हो। वो मतलब वो उन्होंने बोला कि उन्हें जलाया नहीं जा सकता क्योंकि कोटि ब्रह्मांड उनमें ही समाहित है। आपने सुना भी होगा, कोटि ब्रह्मांड, मुंह खोल दिया तो ब्रह्मांड दिख रहा है, तो भाई जला दोगे तो पूरा ब्रह्मांड जल जाएगा, समझ रहे हो।
बिल्कुल।
बन ले लिया ठीक है, उनको सम, मतलब समुद्र में बहा दिया गया। और लोग क्यों कनेक्ट करते हैं, क्योंकि पूरा अपोजिट है ना, ईस्ट वेस्ट, तो वहाँ पे ऐसा मतलब डूब गया, जब शहर डूब गया तो वो लोग सोचे कि ऐसा जो आ रहा है, लॉग आ रहा है, तो वो लोग समझे कि krishna ji का हार्ट आया है।
अच्छा।